हेलो फ्रांट वेल्कम बैक टू माई जैनल कैसे हैं आप सब आशा करती हूं कि आप सब ठीक होंगी तो आज मैं आपके साथ सेयर कर रही हूं महंगो सेख तो आपको मैंने काट लिया है पके हुए और इसमें मैंने डाल दी चिन्नी तीन चार टेवल ओ छोटे चमच मैंने डाले हुए हैं आप अपने हिसाब से डाल सकते हैं और इसमें मैं एड़ कर रही हूं दूद दूद मैं गिलास के हिसाब से डाल रही हूं नापके तो यह देखिए आज कल हमका सीजन है और गर्मियों में बहुत अच्छा लगता है मैंगो शेक तो ने सुचा के साथ शेयर कर लेती हूं जल्दी से और बहुत टेस्टी बन जाता है तो यह देखिए इस तरह से और इसमें मैंने डाल दी बरफ के जंदे दुद्ध भी मैंने थंदा ही लिया हुआ है संधिय के थोड़ा से मैंने डाल दीया इसमें फर्फ की डुकड़े और सब मैं करलूँगी इसको ग्राइंट तो यह देखिए फ्रैंट यह मैंने ग्राइंड कर लिया है और थोड़ा सा मैंने इसमें क्रीम भी डाली थी फ्रेश क्रीम तो आप भी डाल सकते हो यह देखिए इस तरह से और मेरा मांगयों सिक्तियार है जल्दी से बन जाता है और बच्चे भी बहुत तीखुश होकर पी लेते हैं तो आप भी ट्राइ कर सकते हैं घर में और यह मैंने कुछ ड्राइफ रूट्स ग्राइंड की होए थे जो इसमें बदाम और काजु लिए हो है मैंने जो मेरे पास तो यह मैं उपर से डाल दिये हैं और कुछ मेरे बीच में भी डाल दिये थे तो थोड़े से मैं उपर से डालूंगी विदाम इसमें काट के रखे हूं है गार्निस के लिए यह रिचिए और आपको कैसा लगेगा मेरा मैं गोशेक तो प्लीज बताईएगा जरूर और अगर मेरे चैनल पे न्यू हों तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा और वीडियो अच्छी लगे तो लाइक कीजिएगा कमेंट कीजिएगा ताकि हम आपको एक और अच्छी सी आपके लिए तो इसमें थोड़ा समय बर फोर डाल रही हूं ताकि एक्स्ट्रा ठंडा हो जाए उपर से मैंने दो किलास में ही डाला है क्योंकि ममी डैरी नहीं लेंगे उपर से एक्स्ट्रा तो अपने लिए और बेटे के लिए बनाया था उसी में डाला है तो ये देखिए मैंगो से एक त्यार है और आजाए आप भी मेरे साथ पी लीजिए अगर वीडियो अच्छी लगे तो लाइक कर देना कमेंट कर देना और शेयर कर देना अगर आपको वीडियो अच्छी लगे तो ओके बाए मिलते हैं एक नए वीडियो के साथ